और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों आज मैं आपको कुछ सैमसंग A30s में कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स या कुछ ऐसे हिडन फीचर बताने वाला हूं जो शायद आपको नहीं पता हो, कुछ लोगों को पता भी होंगे। मैं डेफिनेटली कहता हूं कि एक या दो तो बिल्कुल नहीं पता होंगे। तो दोस्तों उसके लिए आगे चलते हैं, मैं बताने वाला हूँ कैसे उसको कर पाएंगे और क्या इम्प्लीमेंट करने से क्या आपको आसानी रहेगी। तो सबसे पहले जो मैं शुरुआत करता हूँ डार्क मोड को लेके, जो कि लेटेस्ट आजकल चल रहा है कि डार्क मोड ब्लैक मोड होना चाहिए, नाइट मोड होना चाहिए मोबाइल में। तो सबसे पहले उसी से स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्टली आपको अगर डार्क मोड अपने सैमसंग A30s में एनेबल करना है तो फर्स्ट आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर डिस्प्ले के ऑप्शन में जाना होगा। देन आप सामने पाएंगे नाइट मोड। आप जैसे इसको ऑन करेंगे पूरा ब्लैक हो जाएगा थीम, आप देख सकते हैं दोस्तों। तो सबसे पहला जो जो मुझे लगता है सबसे पहला जो फीचर, ये शायद आपको पता भी होगा कुछ लोगों को, तो ये आप फर्स्ट फीचर तो ये हो गया। तो सेकंड फीचर्स बताने वाला हूँ दोस्तों, वो है हिडन ऐप्स करने के लिए। ऐप को हिडन करने का, कोई सी भी ऐप अगर आप चाहते हैं हिडन कर लें, कोई उसको देख नहीं पाए या फिर आपके अलावा कोई उसको यूज़ नहीं कर पाए हिडन करने के लिए। तो हिडन करने के लिए ऐप को आपको कुछ नहीं करना है, आपको होम स्क्रीन पे आना होगा। देन होम स्क्रीन को टैप करके रखेंगे थोड़ी देर, सॉरी होम होम स्क्रीन को आप ऊपर से वो करेंगे ड्रैग, दोनों से आप ऊपर से ड्रैग करेंगे, देन ये ऑप्शन आ जाएगा। आपको यहाँ पर होम स्क्रीन सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर जाने के बाद सबसे नीचे आप देखेंगे सेकंड ऑप्शन में हाइड ऐप्स, यहाँ पर जाना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऐसा ऐसा दिखेगा आपको। आप जोन सी ऐप चाहें वहाँ से हिडन कर सकते हैं। तो लाइक मैं आपको एक ऐसा ऐप बताता हूँ जो हिडन करके आपको फर्स्टली मैं आपको हिडन करके बताता हूँ, लाइक जेंडर। पहले मैं आपको दिखा दूँ मेरे होम स्क्रीन पे कहाँ पर है वो, तो आपको पता लगेगा कि हिडन हुआ या नहीं हुआ। लाइक मैं मैं आपको यही हिडन करके बता देता हूँ, अमेज़ोन। आप देख सकते हैं अमेज़ोन अमेज़ोन शॉपिंग को मैं हिडन करके बताता हूँ ऐप को। तो नॉर्मल कुछ नहीं करना है, मुझे ड्रैग करना है, होम स्क्रीन सेटिंग में जाना है, देन हाइड ऐप्स में जाना है। देन यहाँ पर आप देखेंगे अमेज़ोन, इसको मैं जैसे ही अप्लाई करूँगा, अप्लाई होने के बाद आप देखेंगे यहाँ से वो चला गया है, कहीं भी नहीं रहेगा, वो यहाँ से चला गया है, हिडन हो चुका है। और जब तक आप उसको हाइड से हटाएंगे नहीं, जब तक वो बाहर नहीं आएंगे। अगर आप वो चाहते हैं आपको उसको अनहिडन करना या अनहाइड करना, तो उसके लिए वापस आपको होम स्क्रीन सेटिंग में जाना होगा, हाइड ऐप्स में जाना होगा। देन आपको यहाँ पर जो माइनस का निशान बना हुआ दिख रहा है ना, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और वो वापस अपनी जगह पे आ जाएगा। आप देखेंगे जाके ये अमेज़ोन शॉपिंग वापस आ चुका है। तो दोस्तों ये दूसरा फीचर था। अब मैं जो तीसरा फीचर बताने वाला हूँ, शायद वो भी आपको पता हो या नहीं पता हो, वो लेकर है सैमसंग क्लाउड। अगर आप सैमसंग गैलेक्सी का कोई सी भी सीरीज़ यूज़ कर रहे हैं तो सैमसंग अपने सीरीज़ ए ए सीरीज़ के लिए एक स्पेशल क्लाउड ऑफ़र देता है, जिसके तहत पंद्रह जी बी का डेटा आप स्टोरेज कर सकते हैं ऑनलाइन, जिसमें अगर आप कभी मोबाइल भी चेंज करते हैं या कुछ भी होता है तो आपका डेटा परमानेंट सेव हो जाता है आपकी सैमसंग क्लाउड अकाउंट में। तो उसको कैसे इनेबल करते हैं और क्या प्रोसेस है तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। ये सैमसंग गैलेक्सी ए सीरीज़ में सब पे रहता है, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर देख रहे हैं नीचे ट्रैक करेंगे, अकाउंट्स एंड बैकअप में जाना है। यहाँ जैसे ही क्लिक करेंगे आप तो सेकंड ऑप्शन आपको थर्ड ऑप्शन दिख रहा है, सैमसंग क्लाउड पे जाना है। तो आप सैमसंग क्लाउड पे जाएंगे तो फर्स्टली ये अपडेट करने को मांगेगा, तो आप इसको अपडेट कर लेना। अपडेट करने के बाद ये आपसे फर्स्टली लॉगिन करने को बोलेगा, तो आपसे पूछेगा setup two two step verification, ये नहीं, ये हंड्रेड परसेंट आपको करना ही पड़ेगा, उससे पहले ये आगे नहीं जाने देगा। तो मैं इसको प्रोसेस को पूरा कर लेता हूँ। ये भी आपको करना पड़ेगा अगर आप फर्स्टली यूज़ करेंगे तो उसको। Setup two step verification security purpose से है ये। ये ईमेल आईडी आ चुकी है, पासवर्ड डालना है दोबारा। सैमसंग अकाउंट का जो पासवर्ड है, अगर आपका सैमसंग अकाउंट नहीं क्रिएट है तो आपको फर्स्टली क्रिएट अप करना पड़ेगा। साइन अप अपनी जीमेल आईडी से या कोई सी भी आपकी कोई दूसरी आईडी हो तो आप उसको साइन अप करना पड़ेगा। मैंने अपनी जीमेल आईडी से साइन अप करके रखा है, मेरा लॉगिन है तो इसलिए मेरे को साइन इन करके अपना खाली परमिशन ग्रांट करना और वो लॉगिन हो जाएगा। आप देख सकते हैं लॉगिन हो चुका है। अब ये मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन के लिए मोबाइल नंबर मांग रहा है, तो मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ यहाँ पर। के बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू ऑप्शन मांगेगा। कंटिन्यू करने के बाद आप डायरेक्ट यहाँ पर लॉगिन हो जाएंगे। ये पाँच जी बी का आपको स्पेशल फ्री डेटा देगा, फ्री। चलिए कुछ मोबाइल्स में फिफ्टीन जी बी का था और किस में पाँच जी बी का, अपने में पाँच जी बी का है थर्टी एस में, तो उसमें पाँच जी बी डेटा स्टोरेज के लिए फ्री देगा, जो कि सैमसंग की तरफ से हर मोबाइल सैमसंग क्लाउड पे। आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ सिंक्रोनाइजेशन को चालू करना होगा। यहाँ राइट पे जाएँ, पहले सेटिंग कर लीजिए इसकी। सेटिंग्स में सिंक्रोनाइजेशन बैकअप फाइल रोमिंग, कौन कौन सी ऐप को सिंक्रोनाइज करना है ये सब आपने ऑप्शन चूज़ करना पड़ेगा, जो कि मैंने चूज़ करके रखे हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये पूरी फ़ोटोज़, मेरी जो भी वीडियोज़, कॉन्टैक्ट हैं, कैलेंडर है या ब्लूटूथ से जो भी लूँगा, सारा सिंक्रोनाइजेशन हो जाएगा। ये बहुत ही अच्छा फीचर्स है। कल को अगर आप मोबाइल नया लेते हैं या मोबाइल में कुछ हो जाता है या कुछ भी रहता है तो आपका डेटा इजीली रिकवर हो सकता है और अच्छा फीचर्स है, जो कि मुझे अच्छा लगा जो मैंने आपको बताया।
तो दोस्तों थर्ड चीज़ ये थी। एंड फोर्थ चीज़ जो मैं बताने वाला हूँ वो है कॉलिंग से लेकर जो ट्रिक है कॉल रिकॉर्डिंग के लिए। जो सैमसंग ने आपको थर्ड पार्टी ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सैमसंग ने अपने अपने गैलेक्सी डिवाइस में ये ऑटो इनेबल करके दे चुका है। आपको कुछ नहीं करना, बस ऑप्शन को ऑन करना रहता है। तो उसके लिए आपको जाएँ कॉल वाले ऑप्शन पे, देन यहाँ पर ऊपर से थ्री डॉट्स पे जाएँ एंड then settings में चले जाएँ। सेटिंग्स में जाने के बाद आप देखेंगे रिकॉर्डिंग कॉल, यहाँ पर आप रिकॉर्डिंग कॉल के तीन ऑप्शंस आ रहे हैं। ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग पे all numbers, unsaved number and selected number, जो कि मैंने सिलेक्टेड नंबर पे कर रखा है। आप सिलेक्टेड नंबर पे जाएंगे तो उन्हीं नंबरों पे ही सिलेक्ट होगी कॉल, जो नंबर आपने सिलेक्ट करके रखे हैं। तो दोस्तों, और अनसेव में जाएंगे तो जो भी अननोन नंबर के कॉल आएंगे सारे रिकॉर्ड्स होंगे, या ऑल नंबर्स में जाएंगे तो पूरे ही कॉल रिकॉर्ड होंगे, चाहे अननोन नंबर हो, चाहे कॉन्टैक्ट सेव्ड हो या कुछ भी हो। तो मेरे को सिलेक्टेड पे ही करना है, तो मैंने उसको सेव कर के रखा है, तो ये खाली उन्हीं के नंबर सेव करेगा। तो दोस्तों ये चार मैं आपको बता चुका हूँ। जो पांचवा फीचर्स बताने वाला हूँ वो है स्मार्ट पॉपअप करके, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा फीचर्स लगता है। बहुत अच्छा फीचर मैं आपको दिखाता हूँ फीचर्स क्या है। जैसे कोई व्हाट्सएप पे मैसेज आता है, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये मैसेज आया है, मैसेज का पॉपअप आ चुका है। तो ये पॉपअप कैसे ला सकते हैं, आप चाहे तो उसको कैसे भी रीड कर सकते हैं, कहीं से भी उसको मूव कर सकते हैं, कहीं भी उसको मूव कर सकते हैं आप अपने हिसाब से आप इसको अरेंज कर सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हैं, छोटा भी कर सकते हैं। एंड then आप चाहे तो यहीं से आप रिप्लाई भी कर सकते हैं कुछ भी चीज़ का। ये फीचर मुझे बहुत अच्छा लगता है। स्मार्ट, आप कोई भी ऐप में काम कर रहे हैं तो आप साथ में इसको यूज़ भी कर सकते हैं एंड then आप इसका जवाब भी दे सकते हैं। तो आप कौन-कौन से हर ऐप्स में आप इसको स्मार्ट पॉपअप को इनेबल कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन को कैसे इनेबल करें अपने मोबाइल में, तो उसके लिए आपको वापस अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर एडवांस फीचर्स में जाना होगा। एडवांस फीचर में जाने के बाद आप ये देख रहे हैं ये ऑप्शन स्मार्ट पॉपअप व्यू, इसमें जाना होगा। इसमें जाने के बाद आपको ऐप आ जाएंगी, कौन-कौन से ऐप्स को आपको स्मार्ट पॉपअप करना है, जो कि मैंने मैसेज को कर रखा है, व्हाट्सअप मैंने व्हाट्सअप बिजनेस को कर रखा है। आप देख सकते हैं ये बहुत सारी ऐप्स जो जो इंस्टॉल्ड हैं सब ऐप्स का बता रहा है। आप जिस ऐप्स को करना चाहते हैं स्मार्ट पॉपअप, जिसका इन्फॉर्मेशन आप पहले चाहते हैं कि स्क्रीन पे आपको डिफ़ॉल्ट में मिल जाए, तो आप उसको स्मार्ट पॉपअप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा फीचर है, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये फीचर, इसलिए मैंने आपको बताया। आपको पता हो तो अच्छी बात है, नहीं पता हो तो डेफिनेटली ट्राई करें। और अगर आपको और कुछ पता है कुछ Samsung A30s में और हिडन फीचर जो मुझे नहीं पता, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो please like share and comment ज़रूर करें। मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहता हूँ ताकि आपको आगे ऐसी इन्फॉर्मेशन और मिलती रहे। तो थैंक यू दोस्तों, थैंक यू.